बगजी कहने लगा अब आपको जिन्दा जाड़ेता हुदार्मत दिखाता हूँ दान पातर में पत्र मिला उसने क्या बताया अब आपके आगे पड़ का सुना जू अब जब तक हमें प्रमसंत नहीं मिलेंगे तब तक हम अपनी अपनी अप्रोम अठके रहेंगे इसने क्या बताया कि जिब मेरी पत्नी दो बच्चा नचोड़ के चली गई और मुझे इस दमे की बिमारी दोनों बच्चों की परवर्ष के लिए मैंने चोरी का सारा ले लिया चोरी करन लगया और आपका स्रक्संग सुना मैंने आज ही और आज आपका नाम भी ले लिया और मेरे दोनों बच्चे चूहों की गोड़ी खा का मर गए उस दिन जासने यह स्रक्संग सुनाय था कि जो अपने बच्चों को चोरी का या रिश्वत का गंद से परविश करता है उसको अपने बच्चों को जहर देने की जुरूत नहीं पड़ेगी एक दिन ऐसा आप आ जागा और भी परमात्मा की सुईदान से आपरिचित होने से आप लोग ये करते हों क्योंकि ना मासा गटे ना चल बदे जब तक उस परमपिता का सहुग नहीं मिलेगा वो तो गटावदा देगा परमपिता कबीर परमिश्वर और किसी के बस कहने कोई कर्म ने काट दे तो इसने अपनी आप भी तीक था सुनाई इस अदास को और इसको पत्तर हमने दो जिन परिच्छा मेरा दान पात्तर में पढ़ा रहा किता है पैसे पैसे काट दिया हमने गुरू जी मैं एक बेबस लाचार हूँ मेरी पत्नी दो बच्चों को छोड़ कर किसी दूसरे आदमी के साथ चली गई मैं सांस की बिमारी का मरीज हूँ मेरे पास कमाने का कोई सादर नहीं था इसलिए बच्चों के पालने के लिए मैंने चोरी करना शुरू कर दिया उस दिन भी मैं चोरी करके आया था लेकिन मैंने आपका सखसंग सुना तो आपने आपसे नफरत हो गई जो कुछ मैंने चोरी किया था वह पैसे दान पातर में डाल दिया यह इसलिए कि मेरे पाप की कमाई से बच्चों का जीवन बनाना चाहा लेकिन मैं दोनों बच्चों ने चूहों वाली दुआई खा कर मर गए अब गुरू जी मैंने इतने पाप कि ये साइद साथ जनम भी नहीं दुल सकते कल मैंने आप से उकदेश भी ले लिया आप करपा करें तो साइद मेरे पाप कम हो सकते हैं सथ संग में आप सथ कहते हो कि करम पूरे गुरू के बिना नहीं कट सकता मैंने आठ साल से आसाराम बापू का मंतर ले रखा था लेकिन पाप कटने की वजाए बढ़ते ही चले गए गुरू दियाकरन मुझ पापी पर भी परनाम गुरू जी एक दुखी जीव का पतर अब ये सोचना के देखो दासलिया अब इमान नहीं करता है कि मैं बहुत बड़ा संत हूँ या मैं बहुत लेकिन मेरे भगवान वो शमरत हैं जिसकी मुझे आड में दिखी है और वो ही हमारे बुराई छुटा सकते हैं ना कती ना छुटे हैं कितनी बात पनाओ देखो एक राजा की राणी ने नाम ले रखे है गुबदेव के अर जब लड़की उसकी पतनी ने पता लगया कि ये वगती करेवनाबाद बिगड़ जाएगी ये दो दन का राजा अपने कमाई खा रहा है और अगले जनम में युपशू बनाएगा अपनाम लेलो जी बहुत बड़ इया बात से है बगति तो करनी चाहए लेकिन वह नँर सोच आए वह जो कहा है ये ये गुपशू बगति कर लगरा जो आपना मंत्र करता हूं जाप करो जी सा बगवान अरे राम अरे राम करूं और के नाम ब्या किरें गुरू जी क्या हु अक्सा प्रश्च ने गुरु बना ले कि अपने गर्ने वक्ती कर ले। जब उसने काफी कहात एक दन कहन लेगा मैं चलूंगा त़ अपके गुरु देजा अपके मेरी संका का समादान कर देंगे तो मैं आम ले लोगा अका अक्छा जी चालिए ता पर गोलियों तंगते हूं वाँ पर गुरु जी का गए उल्ट सुल्ट मठ गोलियों अग नाम ठीक बोलो अब राजा जी आगे राणी ने कहा गुरु देवाज तो ये बगजी भी आगे हैं और आप से दो बात करेंगे फिर नाम ले वेंगे अगा अच्छा बेटी कोई बा अजया ज़रूरी है बक्ति दो गर्वी भी कर सकते हैं वैसे भी तो राम का नाम डे सकते हैं बगवान का याद कर सकते हैं अब गुरु जी आज को तो इतना वेस्त हो संगत ज्यादा है आपकी परशन का उतराज नहीं दे सकता मैं कभी आपके घराओंगा वहाँ प्रेम त दूगा अर यार पीछा चोड़ ड़ा जाना उंता मांती ना गुरु जी ने समय नेट कर गया जी उपुस्ते नाउंगा वह चले गए अब राणी ने सब मंत्रियों के कह जिए मेरे गुरु जी आओ तो आगर के साथ अंदर ले आना अगाच्छा जी अब राजा बैठा अ यह उनको संका आदेश लेता है इसको रष्टो तो इसको राजा की तरफ संकेट करता है अब दो तीन बार कहा तो राजा उसके मूझ का नहीं देखा कि वा अचाद्वे कुप रशंथ है वो जे रेस्कर अब राजा न बोला कि इसका दिमाग खराब गया दिखा है राजा पर आपके आरेस्ट करो इसे उन सेनिकों से कहने की देरी थी पूरा वक्य निवा था इतना है रिशी जी पकड़ कर एक फुट था दिया जमीन तो उपर इंतजार करें का कि क्या कहीं इसने गढ़े या कि तो जेल माठोक है इतने मारानी आगी रानी कहने लगी रानी कहने परसन किया था क्या गुरू जी के बना बगती नहीं होती है अकिये के उतर दिया बद तमीजी कर रहे था आप मेरे साथ मेरे सेनिकों को और मेरे से पकड़ अरेस्ट करने के आदिस दे रहे थे कि यही तो उतर दे रहा था आपके परसन का मुझे छड़ वागनता है उनका आपके पास सबद सकती है और मेरे पास आपके राज़ वाली सबद सकती है और मेरे पास आपके राज़ वाली सबद सकती है और मेरे पास आपके राज़ वाली सबद सकती है और मेरे पास उस बगवान की सकती है और आपको के राज़ की सकती है मेरे पास उस बगती वाली मा मैं आख के अर्डी सुपर साठिक करो दो सेकरण में भी हिसिके ने मुझे पकत लिया और आपके कहल द्होत अब कह रही तो… आपके सब्द मन सकती है मेरे सब्द मन करेला है और मैं जो मंझान जूँँगा तुनिद काम करेगा आप चेह सोबह कहले ना किसी पोचे नाम भी दे जाना ये नो के नो थारे कती काम नी करेंगे। दोस्योर होगा। राजा चलनाओं में गिर गया। क्याते हैं समझधार को संकेत बहुत होता है। तो ऐसे प्रमपिता प्रमात्मा की बगती प्यारी आत्मा ऐसे बनेगी। तो वो धर्मदास प्यारी आत्मा पर खुके चलनों में गिरक है। और गुल गया उस प्राणय अदूरे गुरू ने। और रेलिया नाम समरत का उसका बेडा पारगवा। बोलो शात्यगोरदेव की जाए।